Hello dear students, welcome to my channel Zia tutorial. इस वीडियो में हम Exercise2.3 से क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे, जो कि है क्लास टेंथ के बुक एनसीईआरटी मैथमेटिक्स से एनसीईआरटी। सो ऑब्टेन करना है हमें all the other zeros of this polynomial if two of its zeros are under root five by three and minus under root five by three. हमें दो ज़ीरोज़ इसके रिगार्डिंग दिए हुए हैं, बाकी के और ज़ीरोज़ जो हैं इस पॉलिनोमियल के वो पता करने हैं। तो हमें क्या करना है, ये जो गिवन ज़ीरोज़ हैं उसको पहले फैक्टर में चेंज करना है, एंड then जो फैक्टर आएगा उसको हम डिवाइड करेंगे, इस पॉलिनोमियल को उस फैक्टर से डिवाइड करेंगे, देन पता करेंगे उसका क्वेश्चन क्या है, देन फाइनली उसको और आगे फैक्टर, फैक्टराइज करके हम उसको स्प्लिट करके पता लगाएंगे कि ज़ीरोज़ क्या हैं बाकी के। तो let's begin with this question. जैसा कि हमें पता है ज़ीरोज़ कुछ नहीं होते बल्कि ये वैल्यूज़ होती हैं एक्स की, ठीक है। तो ये एक्स इक्वल टू दिया हुआ है, again x equal to minus under root five by three दिया हुआ है। अगर मैं इसको एक्स के पास ले जाऊं तो ये प्लस से माइनस में चला जाएगा और यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो ज़ीरो, और ये भी जब एक्स के पास जाएगा तो माइनस से प्लस हो जाएगा और यहाँ बचेगा ज़ीरो। मुझे फैक्टर बनाना है तो फैक्टर क्या बन जाएगा, फैक्टर विल बी, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लिकेशन में ले लेंगे क्योंकि हमें फैक्टर पता करना है। अब आप देखोगे कि ये चीज़ दोनों ही सेम है, पर ये प्लस में है और ये माइनस में है, तो यहाँ पे एक आइडेंटिटी इस्तेमाल होने वाली है। जैसा कि आपको पता है A square minus B square जो कि ए प्लस बी और ए माइनस बी होती है। तो ये जो फॉर्म है वो इस फॉर्म में है, तो यहाँ से यहाँ आया जा सकता है। तो इसी तरीके से मैं क्या करूँगा, यहाँ इसके इस्तेमाल से, क्योंकि ये गिवन है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ। तो ये हो जाएगा A square minus B square जो कि फाइव बाई रूट थ्री है। सो यहाँ पे हम देखेंगे कि इस रूट पर स्क्वायर है, और जब रूट पर स्क्वायर होता है तो हम क्या करते हैं, वो स्क्वायर, वो जो रूट होता है वो हट जाता है और बाकी का जो नंबर है वो बचेगा। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ जो डिनोमिनेटर है थ्री, इसको हटाने के लिए हम इस पूरे को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा three into five by three. तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट होगा, तो फाइनली हमारे पास जो फैक्टर बचेगा वो हो जाएगा three x square minus five. ठीक है, अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा पॉलिनोमियल है उसको इस फैक्टर से डिवाइड करेंगे। तो शुरू करते हैं डिवाइड करना। तो आप देखोगे three x four plus six x cube minus two x cube minus ten x plus sorry minus five, और इसको डिवाइड करेंगे हम three x square minus five से। तो तरीका क्या है, तरीका जैसा कि आपको पता है, हम इस पॉलिनोमियल के अंदर जो एक्सप्रेशन होता है यानी सबसे ज़्यादा पावर वाला जो टर्म है वो है three x to the power four और इसमें हम इसको डिवाइड करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर से। तो आप देखोगे कि थ्री थ्री कैंसिल आउट हो रहा है और यहाँ जब बेस सेम होती है तो पावर क्या होते हैं, माइनस हो जाते हैं। यहाँ पे फाइनली हमारे पास बचेगा एक्स स्क्वायर, यानी हमें एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना चाहिए। तो आप देखोगे कि अब थ्री एक्स स्क्वायर यानी दोनों के दोनों टर्म जो हैं वो जो यहाँ पे डिवाइड करने से आया था उससे मल्टीप्लाई होंगे और three x square into x square ये हो जाएगा three x to the power four और ये फाइव से भी मल्टीप्लाई होगा क्योंकि फाइव माइनस में प्लस माइनस माइनस होता है तो फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ जो आई है हमारे पास उसको हम इनके लाइक टर्म्स के नीचे लिखेंगे। जैसे कि ये क्यूब है, क्यूब के नीचे नहीं बल्कि ये एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हमारा आ, शायद मैंने कोई गलती करी है आ, लिखने में, तो मेरे ख्याल से यहाँ ये क्यूब नहीं है बल्कि स्क्वायर है। ठीक है, तो हम फाइनली ये जो स्क्वायर आया है वो इस स्क्वायर के नीचे लिखा जाएगा और इसका साइन चेंज कर लिया जाएगा एंड ये दोनों सेम थे तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे और बाकी का यहाँ पे आप देखोगे प्लस माइनस माइनस ही होता है क्योंकि फाइव पॉजिटिव हो चुका है तो पाँच में से दो जाएंगे तो तीन और इसके साथ जो वेरिएबल है वो लिखा जाएगा क्योंकि फाइव बड़ा है और वो पॉजिटिव हो चुका है तो यहाँ पे प्लस आएगा, तो बाकी की वैल्यू जो है यानी वो लिख ली जाएगी minus ten x minus five. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो पावर के साथ टर्म है वो है सिक्स एक्स क्यूब, उसको अगेन हम इससे डिवाइड करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर और आप देखोगे कि थ्री टू टाइम्स में चला जाएगा और यहाँ पावर में जब बेस सेम होता है तो पावर माइनस होती है, तो यहाँ पे हमारे पास टू एक्स बचेगा और इसको मैं यहाँ लिख लूँगा। इसका मतलब क्या है, ये three x square minus five दोबारा से मल्टीप्लाई होंगे टू एक्स के साथ, तो टू थ्री से सिक्स और एक्स इंटू एक्स स्क्वायर तो एक्स क्यूब होता है और फाइव टू ज़ा टेन होता है और उसके साथ जो वेरिएबल है वो लिखा जाएगा और प्लस माइनस माइनस होता है, यानी ये चीज़ यहाँ पे लिख ली जाएगी six x cube minus ten x और इसका साइन चेंज कर दिया जाएगा। आप देखोगे कि ये दोनों कैंसिल आउट हो रहे हैं और फाइनली हमारे पास बचेगा three x square minus five. तो अब क्या करना है, ये दोनों ही सेम है, अब दोनों सेम है तो यहाँ पे आप सोचिए मत, प्लस वन लगा के एज it is लिख दीजिए और इनका साइन चेंज करेंगे तो ये दोनों ही कैंसिल आउट होने वाले हैं और हमारे पास रिमाइंडर बचेगा ज़ीरो। तो अब क्या करना है हमें, अब करना ये है कि ये जो हमारे पास क्वोशेंट आया है उसको फर्दर हम फैक्टराइज करेंगे और इसके ज़रिए से बाकी के जैसा कहा गया है ऑब्टेन अदर ज़ीरोज़ वो पता करेंगे। अब क्योंकि ज़ीरोज़ पता करने हैं तो एक को ज़ीरो के बराबर इक्वेट कर देता हूँ और अब देखूँगा वही चीज़ जो हमने Exercise2.2 के क्वेश्चन नंबर वन में की थी, स्प्लिटिंग मिडिल टर्म इस्तेमाल करूँगा। ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो वन है और जो कांस्टेंट है वो भी वन है। ठीक है, तो इक्वल टू वन, यानी हमें कुछ इस ऐसा करना है कि यहाँ कि जब हम प्लस माइनस करें तो हमारे पास टू आ जाए और मल्टीप्लाई करें तो वन आ जाए। तो आपको पता है वन इंटू वन वन होता है और वन प्लस वन टू होता है। क्योंकि यहाँ पे टू एक्स है तो यहाँ पे एक्स और यहाँ एक्स यहाँ एक्स, इसका मतलब क्या है, x plus x two x होता है, और क्योंकि इन दोनों का कोएफिशिएंट वन है तो वन इंटू वन वन होता है। तो यहाँ पे हम टू एक्स को एक्स और प्लस एक्स लिख सकते हैं, देन कॉमन कर सकते हैं इस एक्स स्क्वायर और एक्स में एक्स कॉमन है तो यहाँ पे दो थे, यहाँ पे एक बचेगा, यहाँ पे तो ये जा चुका है बाहर, तो जहाँ पे कुछ नहीं बचता वहाँ वन बचता है। इसी तरीके से इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं होता वहाँ वन कॉमन होता है, और अंदर क्योंकि ये और यहाँ की वैल्यू सेम होनी चाहिए, ठीक है। आप देख सकते हो कि ये तो एज इट इज़ है, जैसे कि मैं देख सकता हूँ कि ये प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो इसका मतलब यहाँ प्लस आना चाहिए। अगर इन दोनों में से साइन मैच नहीं करते तो हम यहाँ पे माइनस लगाते, ठीक है। इक्वल टू ज़ीरो तो हमें करना ही है, और आप देख सकते हो दो, दो बार होता है उसको एक बार लिखा जाता है और एक्स प्लस वन जो बचा है उसको लिख लेंगे। देन हम क्योंकि ज़ीरोज़ पता करना है तो इसको एक बार मैं ज़ीरो के बराबर रखूँगा और आप देखोगे कि ये प्लस का है तो इधर जाके माइनस हो जाएगा। इसी तरीके से ये भी ज़ीरो के बराबर इक्वेट होके मुझे एक्स की वैल्यू बताएगा। इसका मतलब जो अदर ज़ीरोज़ हैं, other zeros of this polynomial जिसको पी एक्स कहा है मैंने, वो आ गए माइनस वन और माइनस वन, ठीक है। यही हमें पता करना था। आई होप आपको समझ में आया होगा किस तरह से इस सवाल को किया जाता है। ये बिल्कुल वैसा ही, अ, सवाल है जो एग्जाम्पल नाइन के अंदर सॉल्व किया गया है, जिसको मैंने सॉल्व किया है, आप जाकर प्लेलिस्ट में जा, अ, देख सकते हो। एंड देन अगर आप भी कोई भी डाउट हो तो please let me know in the comment, and then आपको समझ में आया है तो please subscribe to my channel.